आदेश जय श्री महाकाल। डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि तीसरा कोर्स प्रारंभ हो चुका है और बहुत सारे लोग इसमें जुड़ चुके हैं। और ये जो डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स है, इसको एक जुलाई से शुरू कराना था, लेकिन जो अभी इस समय हुआ है प्रॉब्लम, उसकी वजह से राजस्थान में इंटरनेट बंद था दो तीन दिन से, इसलिए डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स को सात जुलाई से प्रारंभ कराया जाएगा। और भी जो भी लोग हैं जो इसमें जुड़ना चाहते हैं तो वो लोग जुड़ सकते हैं और इस डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स में जुड़ के लाभ ले सकते हैं। जैसा कि हमने पहले भी बताया कि डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स में यदि आप जुड़ते हैं तो इसमें जुड़ने के बाद जो भी आपकी पूर्व जन्म की सिद्धियाँ हैं वो सारी सिद्धियाँ उस ऑडियो को सुन के आकर्षित होंगी और जब वो आकर्षित होंगी आपके पास में तो उसके बाद आपको एक विशेष क्रिया कराई जाएगी और जैसे ही आप वो विशेष क्रिया करेंगी वो आपकी संपूर्ण सिद्धियाँ ग्यारह जीवन की या वो पावरफुल एनर्जीज जो आपके ग्यारह जीवन में जुड़ी हुई हैं या कोई विशेष कृपा रही है, वो सब चीज़ें आपके साथ में जुड़ जाएंगी और जुड़ने के बाद आप उससे लाभ ले पाएंगे। अब विषय ये आता है, बहुत सारे लोगों की ऐसे भी प्रश्न होते हैं कि हमें अनुभव नहीं हो रहा है, हमें सपने में केवल शक्तियाँ दिखाई दे रही हैं और सपने के माध्यम से वार्ता कर रही हैं हमसे शक्तियाँ। कुछ लोगों का कहना होता है कि जब ऑडियो चलता है, लाइव क्लास वो ज्वाइन करते हैं, वीडियो क्लास, और जिस समय गौरव शर्मा संगीत सुना रहे होते हैं उनको शर्मा जी, तो वो अपने साथ में अनुभव करते हैं कि बहुत सारी ऊर्जाएं चल रही हैं, बहुत सारी ऊर्जाएं जुड़ी हुई हैं और खिंचाव अनुभव होता है। कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है कि कुछ लोगों को विजन्स आते हैं, यानी दिखाई देता है, दृश्य दिखाई देते हैं, बहुत कुछ नज़र आता है। तो सभी के एक्सपीरियंस अलग-अलग हैं डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि में। और इसका कारण ये है कि जो डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स है, जो कि हमारा ये तीसरा बैच शुरू हुआ है, जिसमें कि अभी तक में जो लोग हैं टोटल मेंबर्स 33 मेंबर हो चुके हैं इसमें। तो सबकी अपनी अपनी ओरा, अपनी अपनी कैपेसिटी के अनुसार शक्तियाँ उनको आभास कराती हैं। किसी को सपने में तो किसी को ऊर्जा के माध्यम से जैसे ही ऑडियो शुरू होता है खिंचाव होने लगता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको दृश्य दिखाई देने लगते हैं। तो सबका एक्सपीरियंस अलग-अलग होता है, लेकिन यहाँ महत्वपूर्ण एक्सपीरियंस नहीं है, महत्वपूर्ण ये है कि हम उस चीज़ से कार्य ले पाएँ। हमारा जो सबसे पहला बैच था डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि वाला, तो उसके अंदर एक व्यक्ति थे, उनकी जो माता जी हैं उनके ऊपर बहुत लंबे समय से नेगेटिव एनर्जी थी और बहुत परेशान वो रहते थे। और जब उन्होंने डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि का कोर्स किया तो उन्होंने जो उपाय दिया था नेगेटिव एनर्जीज को हटाने वाला, वही उपाय उन्होंने अपनी माता जी के ऊपर किया तो जो भी उनको समस्या थी वो सही हो गई। तो महत्वपूर्ण ये नहीं है कि आपको क्या अनुभव हो रहा है, शक्ति आपको सपने में दिखाई दे रही है या सिर में खिंचाव हो रहा है या फिर आपको विजन्स आ रहे हैं। महत्वपूर्ण ये है कि जिस चीज़ के लिए आप जुड़ रहे हैं वो चीज़ आप कर सकें। डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि का तात्पर्य ये है कि आपकी जो पूर्व जन्म की शक्तियां हैं वो आकर्षित हों और आकर्षित होने के बाद जैसे ही आपको वो क्रिया कराई जाती है तो उस मंत्र के अंदर, उस गुप्त मंत्र के अंदर वो शक्तियां स्थापित हो जाएं और आपके लिए कार्य करें। तो इस तरीके से ये कोर्स है। ये कोई मानस का कोर्स नहीं है जिसमें आपको शक्तियों से देखने की आवश्यकता है या शक्तियां आपको दिखाई देंगी या आपको नज़र आएंगी या सपने में आए। सबके अनुभव अलग-अलग हो सकते हैं। तो इस तरीके से ये डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स है। एक और बात, इसमें कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई अलग से ऑडियो है या आपको ऑडियो दिया जाएगा या आपको ऑडियो रोज़ सुनना रहेगा, बल्कि लाइव वीडियो क्लासेस चलेगी, लाइव डायरेक्टली म्यूजिक चलेगा गुप्त मंत्रों का, जो कि आप वीडियो क्लासेस को ज्वाइन करके सुनेंगे, जिसमें कि सभी मेंबर्स ज्वाइन होंगे, जितने भी अभी मेंबर्स हैं। और बाद में वो आप क्रिया करेंगे, क्रिया करने के बाद वो सब चीज़ें आप कर पाएंगे जो भी डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि में बताई जाती हैं। तो ये मानस का कोर्स नहीं है जिसमें आपको सभी को दिखाई दे चीज़ें या बातें करें या आप उनसे वार्ता कर रहे हैं। ये कार्य करने वाला है। आपके पूर्व जन्म की सिद्धियाँ एक मूल मंत्र के तरीके से एक गुप्त मंत्र के अंदर स्थापित हो जाती हैं और आपके लिए ही केवल कार्य करती हैं उस मंत्र के माध्यम से। तो यदि आप जुड़ना चाहते हैं तो आप इस डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स के अंदर जुड़ सकते हैं, क्योंकि अभी इसकी जो क्लासेस हैं वो सात तारीख से कर दी गई हैं, सात जुलाई से। तो अभी भी समय है, जो भी लोग उसमें ऐड होना चाहते हैं तो ऐड हो सकते हैं। पिछले वीडियोस में आपने देखा होगा कि 24, 25 के आसपास लोग थे, अभी एक दो दिन में और भी लोग ज्वाइन हुए हैं। तो कल में आप चाहें तो या आज में आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आपकी क्लासेस ना छूटे। क्योंकि अगर एक बार क्लास शुरू हो गई डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि की तो फिर आपको उसको लगातार करते रहना रहेगा, या आप मानिए बाद में जुड़ते हैं तो आपका वो मिस हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें समझने की हैं। तो इस तरीके से आप कार्य कर सकते हैं और इस तरीके से ये डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स है। आगे हम इसका एक और बड़ा डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स लेके आएंगे, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे भी लोग हैं जो डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स में जुड़ने के बाद उन्हें बहुत अच्छा रिजल्ट मिला और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, तो वो दोबारा दोबारा ज्वाइन कर रहे हैं। क्योंकि होता क्या है, जब आप लगातार ऑडियो सुन रहे होते हैं पूर्व जन्म की शक्तियों को आकर्षित करने के लिए, तो एक व्यक्ति का पूरा जीवन औसतन आयु सत्तर साल समझ लीजिए, एक जीवन की औसतन आयु, और ग्यारह जीवन तक से वो साउंड डिटेक्ट कर रहे हैं एनर्जीज़ को, तो सबसे पहले वो एनर्जीज आपके पूर्व जन्म की शक्ति आएंगी जो सबसे ज़्यादा पावरफुल हैं, जो थोड़ी कमज़ोर हैं वो नहीं आ पाएंगी। लेकिन जब आप दोबारा मानिए ज्वाइन करते हैं तो वो भी आएंगे और वो सब एक तरीके से मर्ज होती चली जाती हैं उस मंत्र के अंदर। तो इस तरीके से कार्य करता है और इसी तरीके से ही ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं। तो बहुत सारे लोग दोबारा दोबारा ज्वाइन कर रहे हैं और अच्छा लोगों को एक्सपीरियंस रहा है इस डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स के अंदर। तो आगे हम इसको एक बड़ा डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स लेके आने वाले हैं जो कि थ्री मंथ का है, जो कंटिन्यू थ्री मंथ चलेगा और जितने भी पुराने मेंबर हैं उनको इस थ्री मंथ वाले बैच के अंदर ज्वाइन होने के लिए डिस्काउंट दिया जाएगा और जो कि हम हमेशा देते हैं जो दोबारा से ज्वाइन करते हैं लोग उसी बैच को। और इतना ही नहीं है बल्कि डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स में जुड़े हुए कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि हमारे पास महाकाली साधना सिद्धि के लिए भी आने वाले हैं और एक नहीं बल्कि तीन तीन चार चार लोग हैं जो कि मतलब इस तरीके से चीज़ें कर रहे हैं। और डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स में तकरीबन तीन लोग हैं जो कि महाकाली सिद्धि के लिए भी आने वाले हैं हमारे पास या कुछ आए भी हैं। तो इस तरीके से हैं, तो जुड़े रहिए, लाभ लेते रहिए। यदि आप महाकाली साधना सिद्धि भी करना चाहते हैं तो भी आप संपर्क कर सकते हैं। और बाकी डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि के माध्यम से आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा जैसा कि लोगों को हुआ है। तो आप ज्वाइन अगर करना चाहते हैं तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं और बहुत अच्छा आपका एक्सपीरियंस रहेगा। आगे हमारा शिव नवार्ण मंत्र डीएससी कोर्स भी दोबारा से आने वाला है, उसका भी हम एक दो दिन में अपडेशन डालेंगे। और साथ में जो सबसे पावरफुल महत्वपूर्ण कोर्स है शत्रु स्तंभन के लिए, जो कि है बगलामुखी शत्रु स्तंभन शत्रु नाश, वो वाला जो कोर्स है उसके विषय में भी हम दोबारा से वीडियो डालेंगे और अपडेशन देंगे। तो जो और भी लोग हैं वो जुड़ सकते हैं, क्योंकि हमारा बगलामुखी माँ वाला बैच अब तक स्टार्ट नहीं हुआ है समय के अभाव होने के कारण। तो ये जो डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स है, आप यदि जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। Nine three five four seven four five four six zero इस नंबर पे आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। एक बार मैं नंबर आपको लिख के बता देता हूँ, nine three five four seven four five four six zero इस नंबर पे आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। और जो भी डीएससी पूर्व जन्म सिद्धि कोर्स के विषय में आप जानना चाहते हैं या जुड़ना चाहते हैं तो आप संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। आदेश, जय श्री महाकाल।